नमस्कार दोस्तों, बहुत से लोग बिजनेस करते हैं पर कुछ ही लोग सफल होते हैं। इसमें उनके किस्मत का कोई कसूर नहीं है, उनके कर्म में कमी ज़रूर हो सकता है अथवा जो कर्म वो कर रहे हैं उसका सही ज्ञान नहीं होने के कारण कोई भी बिजनेस में नुकसान उठाना पड़ता है। आप एक दुकान खोल के बैठे हैं या कोई व्यापार करते हैं, चाहे वह किसी प्रकार का भी हो, पर वो आपका उतना व्यापार नहीं हो पा रहा है और जिसके कारण आपको नुकसान हो रहा है। हालाँकि व्यापार में लाभ अथवा हानि व्यक्तिगत ग्रह स्थिति तथा समय पर निर्भर करती है। अंत में व्यक्तिगत लाभ हानि जानने के लिए अपनी कुंडली का आकलन जरूर कराएं एवं साथ ही दशा अंतर्दशा के अनुसार संपूर्ण उपाय जरूर लेना चाहिए। किंतु सामान्य तौर पर हम कुछ उपाय यहाँ आपको बता रहे हैं, जिस उपाय से आपको कुछ हद तक लाभ जरूर होगा। हिंदू धर्म में मान्यता यह है कि कोई भी शुभ काम करने से पहले ईश्वर की पूजा करनी चाहिए और उन्हें उनकी पसंद की कुछ सामग्री अर्पित करके खुश करना चाहिए, ताकि जो भी कार्य हम करने जा रहे हैं वह सफल हो, कोई उसमें बाधा उत्पन्न ना हो। बस इतना सा ही आपका काम है कि कुछ दिन के बाद आप खुद समझ जाएंगे कि आपका बिजनेस का हाल बेहतर हो रहा है। प्रतिदिन सुबह सुबह दुकान खोलकर भगवान गणेश की मूर्ति रखकर अगरबत्ती दिखाए, कुछ तुलसी पत्ते और बताशे हो या शक्कर पानी के साथ अर्पित करें। भगवान गणेश को अगरबत्ती दिखाते समय भक्ति भजन चालू करें, इससे दुकान में वातावरण सकारात्मक रहेगा। भक्ति भजन से सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव पड़ता है, जिससे आपके दुकान में खरीदारी बढ़ेंगे और ग्राहक ढेर सारे आएंगे। तांबा की एक कुबेर भगवान की मूर्ति दुकान के सामने लटका दीजिए। जब भगवान गणेश को अगरबत्ती दिखाएंगे तब इसे भी अगरबत्ती दिखाकर व्यापार की शुरुआत करें। शनिवार के दिन आपको एक शीशे के गिलास में पानी डाल दे, फिर उसमें आप एक पीला नींबू उसमें डाल दीजिए। उस गिलास को आप एक ढक्कन से ढक दीजिएगा। अब इस गिलास को आपको अपने काउंटर पर रख देना है, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि हर शनिवार को नींबू और पानी को बदलते रहे। आप दो तीन शनिवार तक करके देखिए, निश्चित ही आपको बदलाव नजर आएगा। एकाक्षी नारियल को लाल कपड़े में गेहूं के आसन पर स्थापित करें और सिंदूर का तिलक करें। अब मूंग की।
मूँगे की माला से नीचे लिखे मंत्र का जाप करें। 21 माला जाप होने पर इस पोटली को दुकान में ऐसे स्थान पर टांग दे जहां ग्राहकों की नज़र इस पर पड़ती रहे। इससे व्यापार में सफलता मिलने की योग बन सकते हैं। शुद्ध कस्तूरी को चमकीले पीले वस्त्र में लपेटकर अपनी तिजोरी में रखें। इसके अलावा निम्न शक्तिशाली मंत्र का जप करें, जो आपके व्यापार को जरूर निरंतर निरंतर उन्नत उन्नति प्रदान करेगा। मंत्र ओम श्रीम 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 परम सिद्धि व्यापार वृद्धि नमा। जितना आपसे बन पड़े उतना मन ही मन दुकान की गद्दी पर बैठे इस मंत्र का जाप करते रहे। अगर आप किसी शत्रु या किसी के लगातार टोटके ने या बुरी नज़र लगाने से बुरी तरह परेशान है और किसी भी तरह उसका निवारण नहीं कर पा रहे हैं तो अड़तीस दाने साबुत काले उड़द और चालीस दाने चावल मिलाकर किसी गड्ढे में दबा दे और ऊपर से कागजी नींबू निचोड़ दे। शत्रु का नाम भी ले। लक्ष्मी मंत्र। सुबह के समय दुकान खोलते वक्त इस मंत्र का सात सात बार जाप करें, फिर दुकान का शटर उठाए। ओम महालक्ष्मी च विघ्ने विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। इसके, इसी के बाद धूप दीप दिखाकर अपने कार्य की शुरुआत करें। समृद्धि पाने के लिए कौवे या गाय को रोज अपने भोजन में से एक टुकड़ा निकाल कर खिलाए। अपनी दुकान में सफलता और ज़्यादा आमदनी के लिए पीले रंग का पुखराज धारण करें। यदि आप चाहे तो पन्ना भी धारण कर सकते हैं। यदि आपको ये जानकारी सही लगी या अच्छी लगी।